आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो उनतीस जुलाई के CRIME AFFAIRS की हम बात करेंगे। तो ये सारे CRIME AFFAIRS आपके सामने हैं, टोटल पाँच। आपको पता है हम DAILY CURRENT AFFAIRS करते हैं जो कि आपके सारे एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कारगिल Vijay Divas से हम शुरुआत करेंगे। साथ ही साथ जो हमारा शानदार कोर्स है, दस हज़ार क्वेश्चन हम आपको देंगे। ये शुरू हो रही है क्लासेस बारह अगस्त से, live classes. Ten thousand coupon code use करेंगे तो एक्स्ट्रा फाइव हंड्रेड ऑफ मिलेगा। नाइन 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 का कोर्स है ये, हिंदी इंग्लिश दोनों में। आप ये समझिए कि कोई भी वनडे एग्जाम हो, R O, A R O, U P P C S, I S, कोई भी S S C, C G L, ये कोर्स आपको बहुत बहुत ज़्यादा फायदा देगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। तो कारगिल Vijay Divas आपको पता है प्रीलिम्स के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है ये। और बेसिकली ये छब्बीस अगस्त को, रुकिए जरा मैं इसको सही कर देता हूँ, ये छब्बीस सॉरी छब्बीस जुलाई को मनाया जाता है। कारगिल पे मैंने बहुत सारे वैसे भी लेक्चर किए हैं, राइट। इसको एक बार सही कर देते हैं, ये शायद वही है, ओके यहाँ से ही है। चलिए बढ़िया है, आपके सामने पीपीटी एडिट भी कर दी, नाइस। तो इसकी पीपीटी आपको हमारी टेलीग्राम और हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी। तो सबसे पहली बात तो ये है कि छब्बीस जुलाई को उन्नीस सौ निन्यानवे ऑफिशियली एंड हुआ था। और जैसा कि मैंने बताया कि अनेकों लेक्चर्स मैंने कारगिल पे बनाया, बहुत शानदार किताब है हरिंदर बवेजा की, आप पढ़िएगा जरूर। अब क्या हुआ कि भाई पाकिस्तानी जो है वो क्रॉस कर गए एलओसी। अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्लान बनता है। प्लान ये होता है कि एक काम करते हैं कि हम कश्मीर के लिए, परवेज मुशर्रफ ने कहा था कि कश्मीर के लिए कुछ करते हैं, कश्मीर को वापस लेते हैं, लेकिन कारगिल पे हमला करने का इनका प्लान नहीं था एक्चुअल में। तो हुआ क्या, एक्चुअली कॉल आ गया था, थोड़ा दिमाग मेरा वहां चला गया था, I am sorry. कि भैया परवेज मुशर्रफ साहब प्लान बनाते हैं कि एक काम करते हैं कि भारत के कारगिल को हम अपने में ले लेते हैं। शुरुआत में नहीं था, शुरुआत में बस ये था कि इंसर्जेंसी करेंगे, मेन हाईवे को काटेंगे। लेकिन भैया जो इनके जनरल अजीज, वैसे चार लोगों को बिग फोर बोला जाता था, महमूद, जनरल महमूद, जनरल अजीज, जावेद और ये परवेज मुशर्रफ, चारों मिलिट्री कमांडर थे। तो जब ये अक्टूबर में थोड़ा सा आगे गए तो उन्होंने देखा कि भारत ने, भारतीय फौज ने अपनी चौकियों को छोड़ दिया है। तो इनको लगा कि चलो एक प्लान बनाते हैं, क्योंकि ये एक अनऑफिशियल अनडिक्लेयर्ड एग्रीमेंट था कि आ, क्योंकि जाड़ा बहुत पड़ता है, बर्फ इतनी पड़ती है कि वहां रहना नामुमकिन है, तो पाकिस्तान भी अपनी पोस्ट से पीछे हट जाता है और हम भी अपनी पोस्ट से पीछे हट जाते हैं। तो इन्होंने अक्टूबर पूरा इन्होंने उस ये जो कारगिल में द्रास, बटालिक, तोलोलिंग, ये जितने एरिया, ये सब जो है वो कारगिल में ही आते हैं।
तो इसको इन्होंने कब्जाना शुरू किया और इसकी प्रेजेंटेशन इन्होंने नवाज शरीफ को दिखाई। वैसे बहुत बोला जाता है ना, नवाज शरीफ को पता नहीं, सब पता था, और बोला कि आप ही कारगिल विजय करेंगे, आप कश्मीर आपका ही होगा। तो फिर नवाज शरीफ बड़े प्राउडली बोले, मतलब इनको बहुत ही ऐसे कहता ना कि मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखाए गए थे कि अरे आप ही पहलाएंगे, आप पहले प्रधानमंत्री बनेंगे जो कश्मीर को वापस लेके आए। तो नवाज शरीफ बोले कि कब तक झंडा फहरा दोगे? तो उन्होंने बोला कुछ नहीं सर, बस आप ये मान के चलिए चार पांच महीने। राजी हो गई है, बोले कि बहुत बढ़िया, वेरी गुड यार। अब क्या हुआ कि नवाज शरीफ जो हैं उन्होंने हरी झंडी दे दी। अब आप आयरनी देखिए कि फरवरी तेरह फरवरी को अटल बिहारी वाजपेयी एक पूरी बस लेके लाहौर गए थे और नवाज शरीफ ने स्वागत किया था, सबने स्वागत किया, ये हिसाब किताब रहा। फिर उसके बाद हम ये देखते हैं कि मई आता है। मई में ताशी जो एक चरवाहा था उसने ये देखा कि कुछ पठानी सूट में हथियारबंद लोग जो हैं वो उस एरिया में हैं। मिलिट्री को खबर दी। अब मिलिट्री ने सोचा कुछ ऐसी हुई होगी इन्फिल्ट्रेशन। लेफ्टिनेंट सौरभ कालिया को भेजा। सौरभ कालिया को जब भेजा तो ये कोई इन्फिल्ट्रेशन नहीं थी, मतलब ये कोई मामूली इन्फिल्ट्रेशन नहीं थी, आतंकवादी थे लेकिन ये पाकिस्तान की आर्मी थी। और आप ये समझिए कि यहां पे सौरभ कालिया को पकड़ा, उनकी आंखें निकाली, उनके कान काटे, उनके नाखून उखाड़े, उनके प्राइवेट पार्ट्स काटे, फिर गोली मार के पूरे शव को क्षित विक्षिप्त करके भेज दिया था। जब भारत ने उनके शव को देखा ना एकदम, उसके बाद फिर कारगिल में ऑपरेशन शुरू हुआ। पहले एयरफोर्स ने ऑपरेशन सफेद सागर चलाया, इतनी ज्यादा मतलब आप ये समझिए पूरे मई तक चला और बहुत ज्यादा सफलता नहीं मिली। फिर उसके बाद जून में सफलता मिली, तगड़ी सफलता मिली एयरफोर्स को। और फाइनली हम ये देखते हैं कि इंडियन आर्मी ने कमाल कर दिया। Captain Vikram Batra, lieutenant Manoj Kumar Pandey, Yogendra Yadav, मतलब आप ये समझिए कि मुमकिन को नामुमकिन, नामुमकिन को मुमकिन करके दिखा दिया, क्योंकि आपको पहाड़ चढ़ना था, आप समझ रहे हो, वो भी minus ten minus twenty degree Celsius इतनी ठंड में, और ऊपर जब आप पहाड़ चढ़ते हो ना तो आपकी सांसें फूलने लगती है, बहुत मुश्किल है। लेकिन वो काम, और पहाड़ पे आपको हमेशा एडवांटेज होता है, तो आप ये समझिए कि पहाड़ पे एक सैनिक दस के बराबर है, एक पाकिस्तानी सैनिक दस के बराबर था, क्योंकि सीधा टारगेट होता है। लेकिन उसके बावजूद भारत ने मुंह तोड़ दिया, कमर तोड़ दिया, सब तोड़ दिया, पिछवाड़ा भी तोड़ दिया पाकिस्तान का, बहुत मारा और बहुत मारा। और जुलाई आते आते नवाज शरीफ को पता चल गया था कि भैया बहुत हम पेले गए हैं, तो क्या ही कर सकते हैं। उसके बाद फिर फाइनली 26 जुलाई को वॉर ऑफिशियली एंड हुआ और पाकिस्तानी सेना पीछे हट गई। खैर हमने मार मार के हटा दिया था, लेकिन जो बची कुछ सेना थी पीछे हट गई। एक फैक्ट बताता हूं कि पाकिस्तानी सेना ने अपने सोल्जर्स के, अपने सिपाहियों के शवों को लेने से इनकार कर दिया था। एक तरफ पाकिस्तानियों ने हमारे फौजियों के साथ जिनको भी पकड़ा था बहुत दुर्व्यवहार किया था, और दूसरी तरफ हमने उनके जो शव हैं उनका बाकायदा क्रियाक्रम प्रॉपर तरीके से किया था। आप समझ रहे हो ये हिसाब किताब। तो कारगिल एक एक्सट्रीम, आपको पता है कि ये कोल्ड डेजर्ट है, लद्दाख में आता है, बहुत ही मुश्किल दिक्कतें हैं यहाँ पे, मतलब इतना आसान नहीं है यहाँ पे। 2676 मीटर, 2.5 किलोमीटर का पूरा का पूरा कारगिल टाउन है, वो इतने हाइट पे लोकेटेड है। द्रास 3300 और जितनी भी पीक्स है, और माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चला जाता है, राइट। तो बहुत मुश्किल था। तो वही बता रहे हैं कि आर्मी ने ऐसे, मतलब देखिए क्या हुआ कि एक प्रोग्राम चलाया आर्मी ने, क्योंकि इतने ऊपर लड़ाई करना इतना आसान नहीं था, तो वो ट्रेनिंग दी, इक्विपमेंट्स जो उसके बाद आए, एक्चुअली ये उसके कारगिल के, कारगिल युद्ध में हमने बहुत सारे सबक लिखे, फिर कोल्ड वेदर गियर और बहुत सारी चीजें जो भी गैप्स थे वो फुलफिल किए। असॉल्ट टेक्निक्स, आप ये समझिए कि हम पहले दिन में अटैक करते थे, अब रात में भी करने लगेंगे, ये हमने सीखा भाई। सर्जिकल स्ट्राइक रात में ही हुई थी। और उसके बाद फिर जो आर्टिकली, आर्टिलरी जो हमारी बोफोर्स गन थी जिसमें बहुत ज्यादा आरोप लगे थे, बोफोर्स गन ने ऐसी की तैसी कर दी, मतलब पाकिस्तान के बंकर्स पे बंकर्स उड़ा दिए थे। ये चीज है। तो वही है कि लॉजिस्टिक चैलेंज था, बहुत मुश्किल था, बट सारे ऑड्स के तहत यहां पे भारत ने इस कारगिल वॉर को जीता और पाकिस्तान को ऐसी की तैसी कर दी। हेमा कमीशन रिपोर्ट की बात करते हैं, paper one women in society के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, मतलब इंडियन सोसाइटी के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। जुलाई 2017 में बनाई थी केरल सरकार ने कि जो सेक्सुअल हरासमेंट और जो जेंडर इनइक्वालिटी है मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में, ये अच्छी खासी है। मलयालम वैसे फिल्म बहुत बढ़िया भाई, अभी मैंने आवेशम देखी, कमाल की मूवी, ठीक है ना। 17 फरवरी 2017 को एक इंसिडेंट हुआ था जहां पे एक मलयालम फिल्म एक्ट्रेस को एबडक्ट कर लिया था, उसको सेक्सुअली असॉल्ट किया था, है ना। और तब यहाँ जेंडर इश्यूज देखने को मिले थे और बोला कि एक इंक्वायरी बनाई है। तो हेमा कमीशन ने क्या क्या फाइंड किया आप देख सकते हैं। तो रिटायर्ड केरल हाई कोर्ट जज जस्टिस के हेमा ये कमीशन लीड कर रही थी और बहुत सारी औरतों को इन्होंने कंसल्ट किया जो एक मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में काम करती हैं। ढेरों इन्होंने you know account जो सेक्सुअल हैरासमेंट केस है, जो महिलाओं ने अपनी आप बीती सुनाई वो सब रिकॉर्ड किया। पैसा नहीं मिलता है वो भी, सब कुछ ब्लैक लिस्टिंग की, अगर तुम ये सब नहीं करोगे तो तुमको ब्लैक लिस्ट कर देंगे, यानी कि तुम्हारे साथ कोई काम नहीं करेगा। तुम्हारे साथ काम करना ब्लैक लिस्ट होता है ना कि अरे ये तो बेकार आदमी, इसके साथ क्यों काम करे। तो एक 300 पेज की रिपोर्ट जो है वो छापी गई दिसंबर 2019 में। उस समय और अभी भी सीएम है Pinarayi Vijayan. Documents, audio, video सब था। फाइंडिंग्स क्या है कि सबसे पहली बात तो कास्टिंग काउच, कि हाँ तुमको रोल देंगे, बस रात में थोड़ी सी सेवा करनी पड़ेगी। हम सभी को पता है कास्टिंग काउच क्या होता है, कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, सेक्सुअल फेवर्स देने पड़ेंगे तब तुमको रोल देंगे। अल्कोहल, हद से ज्यादा शराब, ड्रग्स फिल्म सेट्स पे यूज होता है, दैट इज क्वाइट, कह रहे ना कि खतरनाक है ये।
और एक ट्रिब्यूनल यहाँ पे कमीशन ने बोला कि बनाइए ताकि इन इन एलिगेशंस को इन्वेस्टिगेट किया जा सके। तो सरकार का स्टैंड स्टैंड ये था कि तीन साल तक राज्य ने ये रिपोर्ट को रिलीज ही नहीं किया था, बोला कि बहुत कॉन्फिडेंशियलिटी है, कमीशन जो है ये कमीशन इंक्वायरी एक्ट 1952 के तहत जो है you know जो फैक्ट दिए हैं वो इसके तहत नहीं है। जनवरी 2022 में पैनल फॉर्म होता है और इन रिपोर्ट की रिकमेंडेशंस भी, क्योंकि देखिए पहले फाइंडिंग्स और फिर रिकमेंडेशंस हमेशा दी जाती कि कैसे सुधारा जाए। तो सबसे पहली बात तो जॉब कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, वेजेस मतलब पैसा उतना ही मिलना चाहिए जितने मेल को, ड्रग्स और अल्कोहल सेट पे नहीं आएगा, और सबसे बड़ी बात वुमेन्स के लिए वर्किंग कंडीशन सही होनी चाहिए। इसमें बहुत सारी आरटीआई एक्टिविस्ट जो है वो इन्वॉल्व थी, पांच एक्टिविस्ट और मीडिया पर्सन जो है वो केरल स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन गए 6 जुलाई 2024 को और बोला कि आप रिलीज करिए इस रिपोर्ट को, अभी की बात है। रिपोर्ट जो है वो 24 जुलाई 2024 को रिलीज होनी थी, ठीक है, लेकिन एक घंटे पहले रिलीज से पहले सिंगल बेंच ने रिलीज को स्टे कर दिया, क्योंकि फिल्म प्रोड्यूसर साजी पराइल ने एक पिटीशन डाल दी और बोला कि ये एक्चुअल में पब्लिक इंटरेस्ट और प्राइवेसी वॉयलेशंस के खिलाफ है, तो एक तरीके से ये हमारा हैरासमेंट या फिर दिक्कत हो सकती है, यानी कि अभी तक ये रिपोर्ट आई नहीं है। तो केरल हाईकोर्ट ने यही बोला स्टेट गवर्नमेंट को कि अब एक अगस्त को, यानी कि बस परसों इस पिटीशन को सुना जाएगा। Llama 3.1 पेपर थ्री एनवायरनमेंट के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो मेटा ने Lama 3.1 को अनवील किया। अरे यार ये देख दिखाना पड़ेगा एक बार, मैं एक मिनट रुकिएगा। इस तरीके से ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। तो Lama 3.1 एक बेंचमार्क है, एआई सॉफ्टवेयर आपको बता दें, एआई डेवलपमेंट में बहुत जबरदस्त है। ओपन सोर्स मतलब होता है कि आप जैसे ओपन होता ही है, जैसे क्या होता है कि जैसे मैंने सॉफ्टवेयर बनाया, मैं अपनी टेक्नोलॉजी जो है वो आपको नहीं दूंगा। ओपन सोर्स का मतलब ये, अगर मैंने उसको ओपन कर दिया तो आप आराम से मेरी टेक्नोलॉजी को कॉपी करके अपना भी सॉफ्टवेयर बना सकते हैं, समझ रहे हो। तो इसीलिए एआई के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, कोई भी ओपन सोर्स सुपर इंपॉर्टेंट है। तो अब सबसे बड़ी बात इनोवेशन, ओपन सोर्स में रिसर्च और डेवलपर्स क्या कर सकते हैं, पूरी दुनिया के कोलैबोरेट कर सकते हैं। जैसे मैंने अगर क्लोज किया है तो क्या करेंगे, आपको मतलब बहुत जबरदस्त मैंने टेक्नोलॉजी बना दी, लेकिन क्योंकि वो क्लोज है तो आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन ओपन में बहुत लोग जो इस पर रिसर्च करेंगे, बहुत लोग इसको डेवलप करेंगे। और अगर मान लीजिए कि जैसे मैं और एक इंग्लैंड का साइंटिस्ट इस पर काम कर रहे हैं, तो हम दोनों साथ में कोलैबोरेट कर सकते हैं, जिसकी वजह से भाई दो दिमाग लगेंगे तो एआई ज्यादा तेजी से आगे बढ़ेगा। फिर एक्सेसिबिलिटी सेकेंड पॉइंट, अब एआई टेक्नोलॉजी सबको अवेलेबल हो जाएगी। जैसे मेटा या चैट जीपीटी ओपन सोर्स है, कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है, राइट। तो एआई टेक्नोलॉजी सबके लिए अवेलेबल है। अब मेटा जो है, क्योंकि मार्क जुकरबर्ग की कंपनी है, है ना, और उसी का ही है लामा, कहता है कि भाई डेमोक्रेट ये जो एक्सेस है ये हर किसी को मिलना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन लोग जो हैं इससे, ये जो कमाल की टेक्नोलॉजी है एआई के उसमें, इससे बेनिफिट करें। और ट्रांसपेरेंसी सबसे बड़ी बात, क्योंकि ओपन सोर्स है तो ट्रांसपेरेंसी है ही है।
राइट। तो इसीलिए एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है एआई इंडस्ट्री में। और आप ये समझिए कि ओपन सोर्स मॉडल हमेशा बेटर रहते हैं और एआई जो है वो मेटा हमेशा बोलता है कि भाई देखिए हम सबसे के साथ सबका साथ सबका विकास जो है वो करना चाहते हैं। माइनिंग टैक्स लो भैया, निर्मला ताई आई टैक्स लगा के चली गई, पेपर थ्री के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो टैक्स माइनिंग आपको पता है कि माइनिंग यानी कि खदान है, रॉकी भाई बनोगे तो बड़ा टैक्स तो देना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि mining activities that is they are not a form of tax, ठीक है ना। जो रॉयल्टी, रॉयल्टी पेमेंट्स आप करते हो फॉर माइनिंग, ये टैक्स नहीं है। तो आप राज्य को बोला कि आप इस पर टैक्स लगाओ, पहले रॉयल्टी दी जाती थी एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे सरकार है, सरकार ने किसी को, मतलब आप ये समझिए कि आ, किसी की माइन है, सरकार की माइन है, सरकार ने जब किसी को कॉन्ट्रैक्ट पे दिया उसको रॉयल्टी देनी पड़ती है, तो वो टैक्स नहीं है वो। सरकार आप काम कर रहे हो, रॉयल्टी दे रहे हो हमको, लेकिन दैट्स नॉट अ टैक्स। तो वही यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि बेटा टैक्स नहीं है वो, टैक्स अलग है, रॉयल्टी अलग है। तो जो लॉन्ग डिबेट है कि नेचर ऑफ रॉयल्टीज और जो स्टेट पावर है टैक्स माइनिंग ऑपरेशन की, उस पर एक इंपॉर्टेंट रूलिंग सुप्रीम कोर्ट ने दी है, ठीक है। तो mineral area development authority versus M S steel authority of India ruling आई, 25 साल बाद ये डिसीजन आया है, आप समझ सकते हो। तो नौ जज बेंच इन्होंने इस डिसीजन को eight is to one split से दिया है। Again chief justice D Y Chandrachud majority opinion. और सबसे बड़ी बात, रॉयल्टी क्या टैक्स है और क्या स्टेट के पास पावर है मिनरल डेवलपमेंट एक्टिविटीज को टैक्स करने का, ये आप देख सकते हैं अलग अलग, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सुपर इंपॉर्टेंट है ये। वैसे आप पीपीटी ले ही सकते हैं हमारी वेबसाइट और टेलीग्राम से, लेकिन आप देख सकते हैं, ये देख रहे हैं ना, लेड कहाँ है, बॉक्साइट कहाँ है, कॉपर, तो ये हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। तो ये सब अलग अलग एरिया पर खदानें मिलती रहती है, तो माइनिंग राइट्स जो बिडिंग प्रोसेस है वो दिए जाते हैं, ये आप देख सकते हो। तो रॉयल्टी क्या है, टैक्स क्या है, देखिए रॉयल्टी जो है दे आर पेमेंट्स जो ओनर ऑफ रिसोर्स होता है उसको दी जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लीजिए मेरी सोने की खदान है, मेरे पास बहुत सारी जमीन है, मान लीजिए कि मेरे पास एक लाख स्क्वायर फीट की जमीन है, मतलब एक तरीके का पूरा गांव है। कल को सरकार आती है और कहती है कि अरे यहां तो नीचे बहुत सारा यूरेनियम है जो कि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए यूज करेंगे, तो मैं बोलूंगा कि भाई मैं तो मेरी जमीन है, तो बोले कि जमीन दे दो, हमने कहा क्यों दे दे, तो बोले कि ठीक है काम करते हैं, हम इस जमीन को यूज करते हैं, तुम जमीन मत दो, जमीन तुम्हारी रहेगी, जो भी नीचे से निकलेगा तुम्हारी जमीन से निकला है, तुमको हम एक रॉयल्टी देते रहेंगे। बहुत बढ़िया। जैसे आपने कोई एक टेक्नोलॉजी बनाई, अब कोई भी इस दुनिया में टेक्नोलॉजी यूज करेगा आपको रॉयल्टी मिलती रहेगी, समझ रहे हो। तो ये होती है जो किताब है उस पर रॉयल्टी मिलती है। Section nine of the mines and minerals act 1957 ये कहता है कि जो लीज होल्डर्स है, यानी कि जो माइनिंग लीज होल्डर्स है, जो लीज पे लेते हैं माइंस को, मतलब एक तरीके से किराए पे लंबे समय पे, वो जो भी लैंड जिसका जमीन है उसको रॉयल्टी देनी पड़ेगी, वो एक स्टेट गवर्नमेंट या प्राइवेट प्रॉपर्टी कुछ भी हो सकती है। अगर सरकार ने माइनिंग दी तो सरकार को रॉयल्टी दीजिए, कोई जैसे Siddhant Agnihotri से आपने, मेरे पास तो कुछ नहीं है वैसे, तो आप Siddhant Agnihotri को वो रॉयल्टी दीजिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई देखिए रॉयल्टी टैक्स नहीं है, रॉयल्टीज कॉन्ट्रैक्चुअल पेमेंट्स होते हैं रिसोर्स को यूज करने के लिए, और टैक्स पब्लिक पर्पस के लिए लगाया जाता है, ओके, इंफ्रास्ट्रक्चर और वेलफेयर के लिए। तो ये हमको समझना पड़ेगा। अब अगर हम स्टेट की पावर की बात करें टैक्स मिनरल डेवलपमेंट में, तो सेवेंथ शेड्यूल, इसमें स्टेट लिस्ट एंट्री 50 है, जिसमें राज्य को पूरी पावर है टैक्स मिनरल राइट्स, यानी कि जो भी मिनरल से टैक्स आएगा राज्य मतलब यहां पे मिनरल्स पे टैक्स लगा सकती है, समझ रहे हो। हाँ, अब जैसे मान लीजिए कि तमिलनाडु में कल को खूब सारा यूरेनियम मिल जाता है, सोना मिल जाता है, अब तमिलनाडु ने उसमें टैक्स लगा दिया, जो भी माइनिंग वाला आया वो तमिलनाडु को टैक्स देगा। पार्लियामेंट चाहे तो उसको रोक सकती है। यूनियन, क्योंकि यूनियन लिस्ट में भी आता है, यूनियन लिस्ट 54 ये कहती है कि केंद्र है जो इन माइंस को और मिनरल डेवलपमेंट को रेगुलेट करेगी, समझ रहे हो। तो MMDRA, अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने राज्यों को बोला कि आप रॉयल्टी जो है वो कलेक्ट करिए, ठीक है ना, बहुत अच्छी बात है। पार्लियामेंट ने, मतलब पार्लियामेंट, अब देखिए यहां पे स्टेट को पैसा मिल रहा है, बट लेकिन पार्लियामेंट ने कोई टैक्स नहीं लगाया, यानी कि एक तरीके से ये चीजें स्टेट्स के ही पास रहे, within the jurisdiction of states. States they can impose taxes on mining activities और लैंड पे भी, तो कोई दिक्कत एज सच नहीं है। बस जस्टिस जो एट इज टू वन है, जो एक ऑपोजिंग में है, वो जस्टिस बीवी ना, नाग, नागरत्ना है, उन्होंने कहा कि देखिए रॉयल्टी जो है उसको टैक्स ही कंसिडर करिए, क्योंकि एक यूनिफॉर्म मिनरल डेवलपमेंट होना चाहिए पूरी देश में। और ये यही कह रही है कि देखिए एडिशनल टैक्सेस का मतलब यही है कि फिर और ज़्यादा दिक्कतें होंगी। ओके, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्लेरिफाई कर दिया है कि रॉयल्टी और टैक्स क्या है, और डिसीजन अब स्टेट के ऊपर है कि भाई वो क्या एडिशनल रेवेन्यू लेगा, मतलब क्या टैक्स लगाएगा। आखिरी जीएम मस्टर्ड, तो भैया 23 जुलाई 2024 सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है, जीएस पेपर टू के लिए सुपर इंपॉर्टेंट स्प्लिट वर्डिक्ट दिया है। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप मस्टर्ड, जिसको D M H one one बोला जा रहा है, तो ये है ना सरसों, तो हाइब्रिड मस्टर्ड है जिसको C G M C P, centre for genetic manipulation of crop plants, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही है। और उसमें यही है, देखिए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या है कि हम क्या करते हैं, प्लांट में प्लांट के जीन को चेंज कर देते हैं, मॉडिफाई कर देते हैं ताकि उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ जाए या उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाए, है ना। तो यहाँ पे सरसों की बात की गई तो सरसों के जीन को मॉडिफाई किया गया है, ओके, जेनेटिक इंजीनियरिंग इसको बोलते हैं। तो यही है। तो डेवलपमेंट कैसे, इनिशियल प्रपोजल तो यही था कि 15 सितंबर 2015 यहाँ पे सरकार का अप्रूवल लिया कि हाँ भैया हम चाहते हैं कि जीएम मस्टर्ड को अब रिलीज कर दिया जाए, हम उगाने लगे। तो जीईएसी ने रिकमेंडेशंस मई 2017 में जीईएसी ने बोला कि हाँ फील्ड में लगाओ जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड, अगर अच्छा हुआ तो बहुत अच्छी बात है। 2022 में, अक्टूबर 2022 में इसको हम ये देखते हैं कि फिर से अप्रूव किया गया। अब अगेन स्प्लिट वर्डिक्ट, इस पे भी देखिए यहाँ पे भी केस हो गया था, ठीक है, लेकिन अब अगेन सुप्रीम कोर्ट का स्प्लिट वर्डिक्ट आया है तो जस्टिस बीवी नागरत्ना ने क्रिटिसाइज किया है कि देखिए अभी फील्ड टेस्ट कंप्लीट नहीं है और जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप जो होते हैं वो खतरा भी हो सकते हैं, याद रखिएगा कि वो मतलब दिक्कत भी पैदा कर सकते हैं, तो इसीलिए पहले इसको स्टडी कर लीजिए, उसके बाद इसको रिलीज करिए। और जाहिर सी बात है जो प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल है इसको वायलेट किया है, है ना, राइट टू सेफ एनवायरमेंट इसको वायलेट किया है, तो एक तरीके से प्रोसीजरल लैप्सेस हमको यहाँ पे देखने को मिले हैं। प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल होता है कि आपने सब, सब कुछ ध्यान में लिया है, मतलब एक तरीके से आप डिफेंसिव हैं, आप प्रिकॉशन ले रहे हैं, ठीक है, कि जेनेटिक, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप से जो नुकसान हो सकते हैं आप पूरा ध्यान में रख के उसको अच्छे से कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे, और राइट टू सेफ एनवायरमेंट की एनवायरमेंट को तो नुकसान है ही है। जस्टिस संजय करोल कह रहे हैं कि इन्होंने जो जीईएसी का डिसीजन है इसको सपोर्ट किया है, साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए अच्छा है, और उन्होंने बोला कि देखिए फील्ड ट्रायल्स इंपॉर्टेंट है GM crops environmental health impacts के लिए, तो वही है, अच्छा है। अब अगला स्टेप यही है कि भाई लार्जर, क्योंकि वन इज टू वन का वर्डिक्ट है तो बड़ी बेंच को जाएगा भाई, जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया देखेंगे, राइट। तो यही है। हालांकि आपको बता दूं कि जजेस ने यही बोला कि जो भारत है नेशनल पॉलिसी एक लेके आया GM crops पे जो अभी नहीं है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब रूलिंग जो है वो डेफिनेटली जो फ्यूचर है GM crops का भारत में उसको इंपैक्ट करने वाला है, ओके। और एक नेशनल पॉलिसी GM crops पे बनाई जाएगी जो अगेन गाइडलाइंस देगा, अच्छी बात है। तो ये CRENT AFFAIRS बड़े इंपॉर्टेंट, बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें। Thank you so much.